हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? Investingwithhardeep में मैं आपका फिर से स्वागत करता हूं एक नई वीडियो और एक नए अपडेट में। अगर आपने चैनल पे पहली बार विजिट की है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिए, ताकि जितनी भी वीडियोज मैं अपलोड करूँगा आप लोगों तक नोटिफिकेशन जो है वो सबसे पहले पहुंच जाए। बात करेंगे IRFC यानी कि इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉर्पोरेशन की, जिसके अंदर हम पहले ही सुन चुके हैं कि कंपनी के अंदर गवर्नमेंट जो है OFS लेकर आ रही है, यानी कि ऑफर फॉर सेल, यानी कि गवर्नमेंट अपनी हिस्सेदारी सेल करेगी, क्योंकि जहां पे प्रमोटर्स की होल्डिंग में गवर्नमेंट अपनी होल्डिंग्स लेके बैठी हुई है वो IRFC के अंदर ऑलमोस्ट 86% है और उसको अब धीरे-धीरे करके कम किया जाएगा। आज के दिन में अगर देखें तो 77 यानी कि 77 रुपये पे स्टॉक अभी ट्रेड कर रहा है। एक बार बाइंग देखने को मिली थी, वापसी करेक्शन है, पैंस पॉइंट फाइव सिक्स फाइव के अराउंड की जो है करेक्शन है। लास्ट क्लोजिंग सतहत्तर रुपये पचास पैसे पे थी। 5 दिन की बात करें तो पॉइंट सेवन टू परसेंट के ही रिटर्न्स बीते 5 दिनों में निकाल कर दिए, जबकि एक महीने के अंदर स्टॉक में करेक्शन है, यानी कि एक महीने से, पिछले एक महीने से स्टॉक जो है हमें लगातार कॉन्सोलिडेट करता हुआ देखने को मिल रहा है। 6 महीने की अगर बात करें तो स्टॉक ने ऑलमोस्ट 176% के आसपास के रिटर्न्स जो है बीते 6 महीने में इन्वेस्टर्स को बनाकर दिए, जो कि अनएक्सपेक्टेड नंबर्स थे। बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं किया जा रहा था कि IRFC इतने अच्छे नंबर्स, इतने अच्छे रिजल्ट्स जो है पेश करके देगा, इतनी जल्दी रिकवरी दिखाएगा। और अगर एक साल का डाटा देखेंगे आप इस कंपनी का तो ऑलमोस्ट 250% रिटर्न्स है। काफ़ी अच्छी ग्रोथ है, 100 रुपीज़ के नीचे है। और अगर इसका 52 वीक हाई देखें तो बानवे रुपये पचास पैसे, स्टॉक उस लेवल से ऑलमोस्ट 15 रुपये नीचे ही ट्रेड कर रहा है। तो एक अपॉर्चुनिटी जरूर है, स्टॉक अच्छा है, कंपनी अच्छी है, लॉन्ग टर्म में अच्छा मुनाफा भी बना सकती है। बट लेकिन इस चीज़ का भी ध्यान रखें कि कंपनी के ऊपर 4 लाख करोड़ के ऊपर का कर्जा है। बट ये चीज़ मोस्टली हमें जितने भी PSU स्टॉक्स होते हैं, IRFC, RVNL और, और बहुत सारे जितने भी, अ, गवर्नमेंट एडेड स्टॉक्स हैं, उनमें मोमेंटम की एक्सपेक्टेशंस करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। बट लेकिन कहीं ना कहीं रेलवे सेक्टर के शेयर्स के अंदर उछाल है, क्योंकि रिसेंटली जी ट्वेंटी समिट के अंदर हमें एक बड़ा अनाउंसमेंट होता हुआ देखने को मिला था कि, अ, यूरोप और एक यूरोप के साथ में इकोनॉमिक कॉरिडोर जो है बनाया जाएगा आने वाले समय में, तो उसकी वजह से मोमेंटम पकड़ा था स्टॉक ने। अगर आप देखें स्टॉक का अगर मैक्सिमम रिटर्न चार्ट तो ऑलमोस्ट 210% के रिटर्न्स जो है ये अभी तक इन्वेस्टर्स को निकाल कर दे पाया है। अपडेट की बात करें तो यहाँ पे देखिए क्लियरली देखने को मिल रहा होगा कि सेंटर जो है वो प्लान कर रहा है OFS in defence, railway, fertiliser, coal PSUs to meet minimum public share holding. तो अब यहाँ पे स्टेक सेल करने की बारी है। सेंटर प्लान कर रहा है कि OFS के जरिए डिफेंस के अंदर भी स्टेक सेल करेगा, रेलवे के अंदर भी स्टेक सेल करेगा, फर्टिलाइजर के अंदर भी और कोल के अंदर भी। जितनी भी PSU सेक्टर के शेयर्स हैं, among the PSUs in the OFS pipeline are Indian Airway, uh, Indian Railway Finance Corporation, Ircon International, Mazagon Dock Shipbuilders Limited and NLC India Limited. तो इनके अंदर जो है कहीं ना कहीं, अ, आने वाले समय में हम OFS का सामना करना पड़ सकता है। Government is planning an offer for sale pipeline to offload stake in at least 6 public sector undertakings including Indian Railway Finance Corporation, Indian Railway Construction International, लिमिटेड और साथ ही साथ में मैजगन डॉक और NLC India, Neyveli Lignite Corporation till August 2024, यानी कि अगस्त 2024 तक का प्लान है कि इनके अंदर जो है स्टेक ऑफलोड किया जाएगा। तो इस चीज़ का भी ध्यान रखें कि करेक्शन आने के चांसेस स्टॉक्स में बन सकते हैं अगर यहाँ पे ओएफएस गवर्नमेंट की तरफ से यहाँ पे लाया जाएगा और स्टेक ऑफलोड किया जाएगा। अगर आप बैंक निफ्टी निफ्टी के अंदर ट्रेडिंग करते हैं, ट्रेडिंग को सीखना चाहते हैं, ट्रेडिंग से डेली का 3 से 4 हज़ार तक का प्रॉफिट अर्न करना चाहते हैं, साथ में स्टॉक से रिलेटेड अपडेट्स रेगुलर पाना चाहते हैं, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को मेरे फ्री टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, जिसपे मैं डेली 1 से 2 डेमो कॉल देता हूं और इस 1 से 2 डेमो कॉल से आप प्रॉफिट प्लस लर्निंग दोनों ही कर सकते हैं और Telegram Channel का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वॉल्यूम की अगर बात करें तो अभी तक ऑलमोस्ट 20.3 मिलियन के आसपास का वॉल्यूम एनएससी प्लस बीएसई पे अभी तक स्टॉक में ट्रेड हो चुका है। वॉल्यूम बहुत ज़्यादा है क्योंकि करेक्शन में वॉल्यूम हमेशा इंक्रीज होता है। टेक्निकल चार्ट से इस चीज़ को समझने की कोशिश करें तो देखिए यहाँ पे तेजी थी, फिर कॉन्सोलिडेट किया था स्टॉक ने, फिर तेजी आई है और उसके बाद से फिर से कॉन्सोलिडेट किया है। वही कंसोलिडेशन फेज जो है अभी स्टॉक में इस टाइम यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल रहा है। इस लेवल को जब तक ब्रेक नहीं करेगा, जब तक इस रेंज में कंसोलिडेट करेगा, स्टॉक में हमें करेक्शन ही देखने को मिलेगी, थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग, थोड़ी सी तेजी। और जैसे ही इस लेवल को ब्रेक करेगा स्टॉक ऑलमोस्ट 92.50, साढ़े बानवे रुपये के लेवल को ब्रेक करेगा तो स्टॉक सीधा हमें 100 रुपीज़ के टारगेट्स शॉर्ट टर्म में दिखा सकता है। हालांकि क्वार्टर टू की अर्निंग्स अभी तक नहीं पेश की है कंपनी, तो कैसे कुछ नंबर्स आते हैं उनसे भी आगे की रेस जो है वो डिसाइड की जा सकती है कि डाउन साइड आएगी या फिर अप साइड आएगी। आप लोगों को अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और अगर विजिट पहली बार की हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।